कि नमस्कार दर्शकों कैसे वाप समय आज के इस मन मोहक शीव तांडव सोत्रम पर हमारे इस वीडियो में आप सभी का हर्दिक स्वाज़त करता है एक भजन जो भगवान शीव के ब्रह्मांडिया नूत्य के विश्मय कारी सार को दर्शाता है इस शक्तिशाली रचना के पीछे के गहन अर्थ और महत्वों को समझने के लिए आईए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं शीव दांडव स्थोत्रम जो है वो हिंदू धर्म में सबसे हमारे हिंदू धर्म में सबसे प्रतिश्थित देवताओं में से एक है भगवान शीव को समर्पित एक सक्तिशाली और मंत्र मुप कर देने वाला भजन है जो तो ऐसा माना जाता है कि इसकी रचना महान रूशी रावण ने की थी जो भगवान शीव का अनंत भक्त था तोत्रम संस्क्रूत में लिखा गया है और यहां अपने लेपत छंदो और गहन अध्यात्मिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों तो आईए आज हम ऐसी ही पाज गहन अध्यात्मिक महत्व जानने का प्रयाज करते हैं पहला है उत्पत्ति और महत्व इसकी पहली जो अध्यात्मिक महत्व जानकारी जो है वो है उत्पत्ति और महत्व शीवतांडव सोत्रम जो है वो प्राचिन हिंदु ग्रंद रामायन में पाया जाता है दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि रावन ने अपनी भक्ति प्रदर्शित करने और उनका आशिर्वाद प्राप्त करने भगवान शीव की स्तूति में इस तोत्र की रचना की थी तोत्र भगवान शीव की महिमा शक्ति और लवकिक नुत्य को दर्शाता है जिसे तंडव के नाम से जाना जाता है दोस्तों दूसरा अथ्यात्मिक है सरचना और सामग्री शीवतांडर सोत्र में कुल सोलाश लोग है प्रत्य एक में चार पंतिया है ये चंद विशिस्त काव्य चंद अनुस्तुप्त अनुस्तुप्त चंद में खुप्सूर्ती से रचित है तोस्रम में भगवान शीव के विभिन्न पहुलोग का वर्णन किया गया है जुस्तों जिसमें उनकी शारेरिक उपस्तिती गुण और ब्रह्मांडिय निरुत्य शामिल है तीसरा है प्रतिकवाद और अर्थ स्तोत्रम भगवान शीव की भव्यता और दिव्य गुणों की खित्रित करने के लिए सम्रुद्ध रूप को और प्रतिकों का उप्योग करता है इसमें उनके उल्जे हुए बाल उनके माथे पर धर्म चंद्र अर्ज चंद्र उनकी जटाओं से बहती गंगा और उनके गले में लिपते सापों का वर्णन करता है जंद भगवान शीव के गतीजी नुत्य को भी चित्रित करते हैं दोस्तों जो सूजन सरक्षन और विधटन के शास्वत चक्र का प्रतिनिजित्वर्ट करता है दोस्तों अब चौथा है भक्ति अभ्याद शीव नंडव स्तोत्रम का पाठ करना और उसे सुनना भगवान शीव के प्रति भक्ति और सद्धा का काजम माना जाता है कई भक्तों का मानना है कि इस भजन का जात या ध्यान करने से आशीरवाद आंतरिक शक्ति और आध्याद्मिक जागरूप्ति का अवहाल किया जात सकता है क्या होता है इस भजन को सुनने से भजन का जाब या ध्यान करने से आशीरवाद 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 शक्ति और आध्याद्मिक जागरूप्ति का अवहाल किया जा सकता है दोस्तों इसे अक्सर विशेश अवस्वरों तेवहार या दैनी प्रार्थनाओं के एट भाग के रूप में पढ़ा जार सकता है। अब पाच्वा महत्वां पाच्वा और आखिरी संगित रूपांतरण वर्षो से शिवतांडव सोत्रम में विभिन्य संगित रशनाओं को प्रेरित किया है। यहां हिंदूस्ताने शास्त्रिया, कर्मेटक शास्त्रिया और फ्यूजर शेलियों सहित विभिन्य शास्त्रिय संगित शेलियों में प्रस्तूत किया जाता है। यह संगित में प्रस्तूतिया तोत्रम के पहले से ही गहन घीतों में एक मधूर और मन मोहक आयाम जोड़ती आई है दोस्तों। हम यह याद रखे कि शिवतांडव सोत्रम का पाड़ करते या सूनते समय इसे त्रद्धा के साथ करना और छंदों के पीछे के गहरे आध्यात्मिक अर्थ पर कि इसके पीछे के गहरे आध्यात्मिक अर्थ पर ध्यान के इंद्रित करना महत्वपून है यह प्रेणा के सोत्र के रूप में काम कर सकता है दोस्तों। आपको भगवान शिव की धिव्य उर्जा से जोड सकता है और आपके जीवन में शांती और भगवान आपके जीवन में शांती की भावना को बढ़ावा दे सकता है। हम शिवतांडो सोत्रम की अपनी खोज यही पर ही समाप्त करते हैं दोस्तों। हम आजा करते हैं कि इस यात्राने इस शिवतांडो भजन यात्राने भगवान शिव की जीव्य महिमा के लिए आपकी समझ और प्रशंसा को गहरा कर दिया होगा। इस भजन के लेबद चंद आपके भीतर गूज से रहे भक्ती को प्रेजित करें और आपके आध्यात्मी संबंद को जागरुद करता रहे दोस्तों। आज का ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का दन्यवाद। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हो कि प्लीज मेरे इस यूट्यूब कैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेर करें धन्यवाद। ओम नमस्शिवाय हर हर महादेव